Hello guys welcome to my channel RAHULTEACH. I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने अगर back paper क्लियर किया है तो वो किस तरीके से आपकी marksheet में शो होता है, या फिर आप पासिंग विद ग्रेस हुए हो तो वो किस तरीके से आपकी marksheet में शो होता है। क्योंकि इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको back paper का तो बता दिया था, बट पासिंग विद ग्रेस का बताना मैं भूल गया था। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं और इस कन्फ्यूजन को भी दूर कर लेते हैं। मैं अपनी marksheet ढूंढ लेता हूँ, कहाँ गई? अरे मेरी marksheet कहाँ चली गई यार? अरे यार कहीं बाहर तो नहीं है, यहाँ रख के भूल गया था क्या मैं? अभी ये डस्टबिन में क्या कर रही है? अच्छा, वैसे भी मेरी marksheet देख के मैं आपको नहीं बता पाऊंगा क्योंकि मेरी कभी बैक नहीं आई है। तो चलिए मैं अपने फ्रेंड की marksheet से आपको बता देता हूँ जल्दी से। तो गाइस आप देख सकते हैं marksheet में यहाँ पर यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़ के सामने क्रेडिट के पास स्टार लगा हुआ है। तो जैसा कि स्टार इसमें लगा हुआ है तो मतलब है कि back paper दे के ये पास हुए हैं। इससे पहली वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था, अगर और कंफ्यूजन के लिए आप उस वीडियो को देख सकते हैं। नीचे स्टार का मतलब भी लिखा हुआ है कि cleared after carry over examination. तो इस तरीके की रहती है बैक की marksheet. बट मैंने पहले भी आपको बताया था कि आपकी degree में कुछ भी mention नहीं होता है, केवल marksheet में mention होता है। और अब ग्रेस का देख लेते हैं। तो ग्रेस वाली marksheet जैसा कि मैंने खोल दी है, तो जिसमें अप्लाइड थर्मोडायनामिक्स में ई के सामने ये हैशटैग लगा हुआ है, तो हैशटैग का मतलब नीचे दिया गया है कि पास विद ग्रेस। तो इस तरीके से दोनों ही चीज़ mention रहती हैं। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.